हरिओम। नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका संस्कृत-विषय-अध्ययन में। मैं हूँ सतीश पनेरू। तो मित्रों, जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, आपके सामने स्क्रीन में लिखा हुआ है UGC NET JUNE 2024 री एग्जाम न हुआ तो यह रहेगी कट ऑफ। तो जैसा कि आप सभी को मैंने एक वर्तमान में जो परीक्षा की स्थिति क्या हो रही है वो उसके बारे में एक कल छोटा सा वीडियो आपको बना करके प्रदर्शित किया था कि जिसमें यही भाव था कि अभी परीक्षा के बारे में कोई कुछ कह नहीं सकता कि पूर्व हो चुकी परीक्षा का रिजल्ट आएगा या नई परीक्षा कराई जाएगी, कल भी कोई इस पर निर्णय नहीं मिल पाया है। तो आप सभी के ही निवेदन पर, आप सभी के ही अनुरोध पर अनेकों लोगों के अभिमत हैं, होता भी है। अगर हम कोई परीक्षा देकर के आए तो हमारे मन में एक जिज्ञासा होती है कि हम जानें हम कहाँ पर हैं, क्या हैं, हमारा यह जो परीक्षा पास हो पाएगी अथवा नहीं हो पाएगी। तो इस पर आप सभी के प्रश्न हैं। मेरा ऐसा विचार था नहीं कि कट ऑफ अभी बनाई जाए, कि यदि परीक्षा का कुछ निश्चित ही नहीं है तो कट ऑफ किस आधार पर बनाए, आएगी या नहीं आएगी। फिर भी आप सभी के, के सभी लोगों के अनुरोध को मैं अंगीकृत करके जो कट ऑफ है वो आपके ही अनुसार आपको बताने आया हूं, क्योंकि कई लोग बाद में ये ना कहें कि इन्होंने कट ऑफ ज्यादा बता दी है या कम बता दी है। ये कट ऑफ मैं उस प्रकार से बता रहा हूं जैसा आप सभी लोगों का मत है, जैसा आप सभी लोगों को यह परीक्षा लगी है। आपको केवल इतना बताना था कि परीक्षा पिछली परीक्षा की अपेक्षा इस बार की परीक्षा जो है वो कैसी है, सरल थी, कठिन थी या उसी के समान थी, बस। अब कट ऑफ उसके आधार पर क्या जाएगी ये बताना मेरा कर्तव्य है, और उस पर भी मेरे कर्तव्य के अंतर भी अंदर भी आत्मा आपकी ही है, मतलब आपके कथन की आत्मा है, आपके कथनानुसार ही वह कट ऑफ मैंने तैयार की है। और पिछले वर्ष की, अभी मैं आपको प्रमाण भी दिखाऊंगा आप लोगों ने अपना क्या अभिमत दिया है, पिछली बार की कट ऑफ क्या थी और इस बार क्या कट ऑफ जाने वाली है, ठीक है। और कट ऑफ जो तैयार की गई है वो पिछले वर्ष की अपेक्षा, पिछले वर्ष की कट ऑफ को एकदम सोच विचार करके, कुछ उसमें समय व्यतीत करके, जोड़ करके, घटा करके कि दोनों वर्गों के बीच में कितना फासला है और नेट और जेआरएफ के बीच में कितना अंतर है, कि कितना प्रतिशत बढ़ रहा है, कितने नंबर बढ़ रहे हैं, वो सब मैं आपको बताऊंगा। तो आप सभी से निवेदन रहेगा अपने मित्रों को सूचित करते हुए इस कक्षा का और इस वीडियो को लाइक कर दें ताकि सभी तक यह सूचना मिल जाए, ताकि वो लोग फिर इधर उधर से कमेंट ना करें, उनकी भी इच्छा पूरी हो जाए कि हाँ कट ऑफ यह जाएगी, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले वीडियो को प्रारंभ करने से पहले मैं आपको वही आपका अभिमत दिखाता हूं कि इस बार की परीक्षा पर लोगों का क्या मत है।
तो ये आप लोग देख पा रहे होंगे, ये मैंने कल आज सुबह तीन जगह एक पोस्ट डाली थी। एक मिनट में इसको थोड़ा जूम कम ही करूँगा तो ही आपको थोड़ा ठीक दिखेगा। ठीक है, चलिए। तो इस बार मैंने तीन जगहों पर एक पोस्ट डाली थी, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं यूट्यूब पर लगभग उन्नीस हजार लोग हैं, टेलीग्राम चैनल पर पांच हजार हैं और जो व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें जितने जुड़ने चाहिए एक हजार पच्चीस लोग, उतने लोग जुड़े हुए हैं आप सभी लोग। तो सबसे पहले हम टेलीग्राम वाला यदि मत देखते हैं तो टेलीग्राम वाला ये मत है, ये आपको दिख रहा होगा, ये सबसे पहला ये वाला। इसमें मैंने यदि पूछा आपको कि UGC NET JUNE 2024 SANSKRIT CODE-25 प्रश्न पत्र पिछले वर्ष की अपेक्षा था, कैसा था, तो देख सकते हैं आप अड़सठ प्रतिशत लोगों ने कहा था सरल है, ठीक है, और केवल 19 प्रतिशत लोगों ने कहा था कठिन था। और इसमें से भी और जो समानता करने वाले हैं कह रहे हैं कि पिछले वर्ष की ही पिछले वर्ष के प्रश्न पत्र की ही तरह, यानी कि दिसंबर 2023 की ही तरह प्रश्न पत्र था, वो लोग कहने वाले हैं तेरह प्रतिशत लोग। और ये मत कितने लोगों ने दिया है, दो सौ छियासी लोगों ने यहाँ अपना मत दिया। पता तो दस लोगों में ही पता चल जाता है कि प्रश्न पत्र कैसा है। पांच सौ सड़सठ लोगों ने केवल ये देखा है, क्योंकि अभी उतना समय नहीं हुआ इस पोस्ट को, छह सात घंटे ही हुए हैं। तो इसमें अड़सठ परसेंट यही मत है कि पिछले वर्ष की अपेक्षा इस वर्ष का प्रश्न पत्र सरल था, ठीक है। अब इसके बाद हम दूसरा देखते हैं, ये यूट्यूब चैनल वाली पोस्ट है, ये वाली। इसमें देखिए, इसमें सरल था कहने वाले तिरासी प्रतिशत लोग हैं, जो कह रहे हैं कि पिछले वर्ष की अपेक्षा सरल था। ये नहीं कि प्रश्न पत्र कैसा था, क्योंकि उनने अपेक्षा भी करी है, तुलना भी करी है। भले ही जो लोग पहली बार दे रहे होंगे उन्होंने भी पिछले वर्ष का प्रश्न पत्र देखा होगा, और जो पिछले वर्ष परीक्षा दे चुके हैं उनने तो देखा ही होगा। तो इसमें दो सौ चौवन लोगों ने वोट दिया हुआ है, तो इसमें तिरासी प्रतिशत सबसे अधिक ही लोग सरल था कहने वाले हैं। अब तीसरा क्रम है, इसमें भी दो ढाई सौ लोगों ने अपना मत दिया है, ये व्हाट्सएप ग्रुप का है, संस्कृत-विषय-अध्ययन। इसमें देखिए, इसमें बड़े उसकी बात है कि निन्यानवे प्रतिशत निन्यानवे प्रतिशत लोग कह रहे हैं या निन्यानवे लोग कह रहे हैं कि प्रश्न पत्र पिछले वर्ष की अपेक्षा सरल था और कठिन था आठ प्रतिशत और पिछले वर्ष के समान था पंद्रह लोग हैं। तो इस प्रकार से ये परीक्षार्थियों का मत है जो परीक्षा दे चुके हैं, ठीक है, या जिन्होंने पहली बार दिया है या जो पिछले कई वर्षों से देते आ रहे हैं, ठीक। तो ये रहा आपका मत। अब इस आधार पर आपको खुद अनुमान लगेगा कि क्या कट ऑफ होगी, मैं आपको बता देता हूं। अब हम आगे बढ़ते हैं, पिछले वर्ष की कट ऑफ को दिखाता हूं आपको। पिछले वर्ष का रिकॉर्ड मेरे पास उपस्थित है, ये आपको दिखाई दे रहा होगा। ये पिछले वर्ष की कट ऑफ की लिस्ट है, आप यथा समय वीडियो रोक करके इसको देखिए।
यहाँ पर है, देखिए, ये यहाँ से लेकर के आप एस सी एस टी तक ही मिलाइए, क्योंकि जो वर्ग दूसरा होता है पीडब्ल्यूडी उसमें कम ही एक एक दो दो लोग, तीन तीन लोगों को ही जेआरएफ मिलता है। तो ये देखिए, इसमें कट ऑफ़ क्या दी है? नेट की जनरल में एक गई थी। मैं केवल एक दो ही बता देता हूँ, बाकी आप देख लीजिए। एक गई थी और 278 लोगों को नेट मिला था और जेआरएफ एक सौ छियानवे नंबर पर हुआ था और 29 लोगों को पूरे भारत में जनरल वर्ग में जेआरएफ मिला था। ठीक है, ये पहले में क्या है मैंने आपको बता दिया, इसी आधार पर नीचे भी आप देखिए। अब मैंने जो कट ऑफ़ तैयार की है वो इन दोनों के बीच में क्या अंतर है ऊपर नीचे की ओर, ठीक है, ऐसे करके क्या अंतर है और इस प्रकार से नेट और जेआरएफ के बीच में क्या अंतर है, इस अंतर को देखते हुए मैंने ये कट ऑफ़ बनाई है। तो अब मैं आपको कट ऑफ़ दिखाता हूँ जो 2024 जून की परीक्षा में कट ऑफ़ आपकी जाने वाली है, संभावित कट ऑफ़, क्योंकि इसमें आप सभी लोगों ने, लोगों ने मत दिया है और मैंने फिर उसके बाद संभावना अभिव्यक्त की है। तो ये रही इस बार की कट ऑफ़। आपको दिख रहा होगा, ये मैंने एक यहाँ पर पेज तैयार किया हुआ है, ये देखिए, आपको दिखाई दे रहा होगा स्पष्ट रूप में, इसमें सारे वर्गों का दिया हुआ है। देखिए क्या होगा, सबसे पहले हम जनरल की ही ओर यदि बढ़ते हैं तो देखिए जनरल का केवल नेट देखिए 180, फिर भी मैं स्पष्ट नहीं कह रहा हूं आपको, 180 से लेकर के 186 के बीच में ही, इससे ऊपर और 186 से नीचे ही इस बार नेट की कट ऑफ़ जाने की संभावना है। और ये जो ये मैंने लिखा है 180 नंबर से 186 के बीच, और ये यहाँ पर प्रतिशत है। अगर 180 को या 186 को आप भाग देते हैं तो 60 और बासठ निकलेगा, यानी कि 180 को 3 से भाग देंगे तो 60 60 प्रतिशत, और 186 को यदि 3 से भाग देंगे तो बासठ प्रतिशत। तो 60 और बासठ के बीच में जनरल वालों का नेट होने की संभावना इस बार है। और जेआरएफ की यदि बात करें जनरल में तो 202 से लेकर के 208 तक इतने नंबर आपको लाने ही पड़ेंगे, तब आपको जेआरएफ मिलेगा। और प्रतिशत में अगर हम गणना करते हैं तो सड़सठ से लेकर के उनहत्तर प्रतिशत। पिछली बार ऐसा ही था, जनरल का नेट पिछली बार अट्ठावन में था, क्योंकि पिछली बार प्रश्न पत्र कठिन था, ये आप ही लोगों ने कहा है, इस बार सरल है, ये आप ही लोगों ने कहा है। ठीक है, तो उसके बाद कितना बड़ा था, इन दोनों के बीच में 22 नंबर का फासला होता है लगभग। यहाँ जैसे नीचे इनमें 32 नंबर का भी होता है, कहीं 16 का भी होता है। तो इसमें जो फासला पिछली बार था वही फासला मैंने जोड़ करके गणित कर करके तो आपके सामने उपस्थित किया। तो ये जनरल वर्ग का इस बार का नेट और जेआरएफ है नंबरों में और प्रतिशत में, ठीक है। तो ये है जनरल का। इसके बाद आते हैं हम ईडब्ल्यूएस पर। क्योंकि जो एनटी की ओर आता है, पहले क्रम से जनरल देते हैं, उसके बाद ओबीसी दे देते हैं वो, पर ईडब्ल्यूएस देना चाहिए, क्योंकि ईडब्ल्यूएस वालों को थोड़ा ज़्यादा परिश्रम करना पड़ता है, एक दो प्रतिशत, एक प्रतिशत ओबीसी वालों से, ठीक है। तो अगर देखिए ईडब्ल्यूएस वालों का नेट देखें तो एक नंबर से लेकर के 170 नंबर आपको लाने होंगे और चौवन से लेकर के छप्पन प्रतिशत आपको लाने होंगे, आपका नेट हो जाएगा। और जेआरएफ यदि ईडब्ल्यूएस वालों को चाहिए तो एक सौ छियानवे से लेकर के 202 नंबर आपको लाने हैं और पैंसठ से लेकर के सड़सठ प्रतिशत आपको प्रतिशत लानी है। यदि इस पर आपको विश्वास नहीं होगा कि इसके बीच में कितना फासला है तो आप पिछली कट ऑफ़ और इस कट ऑफ़ की तुलना कीजिएगा, वीडियो रोक करके इसका स्क्रीनशॉट इत्यादि लेकर के अपनी गणित कीजिएगा, आपको पूरा क्रम सेम मिलेगा जैसे पिछले कट ऑफ़ में जैसे आयोग बनाता है उसी प्रकार मैंने भी इसको बनाने का प्रयास किया हुआ है। इन दोनों के बीच में कितना फैसला है, फा, फासला है और इनके बीच में क्या फासला है, ऊपर मतलब देशांतर और इस प्रकार से किस प्रकार से है। अब ओबीसी का देखेंगे तो ओबीसी वालों को 160 से लेकर के एक सौ छियासठ नंबर लाने हैं नेट के लिए, और प्रतिशत की बात करें तो तिरपन से लेकर के पचपन प्रतिशत, मतलब तिरपन वाले का भी नेट हो जाएगा और तिरपन से लेकर के पचपन के बीच में जो होगा ऊपर वाले का तो होगा ही होगा, ठीक है। तिरपन से नीचे कम संभावना है, कहने का मतलब यह है। अब जेआरएफ की बात करते हैं, यदि हम लोग ओबीसी में तो एक सौ बयानबे नंबर से लेकर के एक सौ अट्ठानवे नंबर और चौसठ से लेकर के अड़सठ प्रतिशत, नहीं क्षम्यताम छियासठ प्रतिशत आपको लानी है। इसके बाद एससी वर्ग की हम बात करेंगे तो 155 नहीं डेढ़ सौ, डेढ़ सौ से लेकर के एक सौ छप्पन के बीच में नंबर लाने हैं और 50 से लेकर के बावन के बीच में प्रतिशत आपको लानी है, क्योंकि कई लोग प्रतिशत के आधार पर मानते हैं या जोड़ते हैं, उनका मस्तिष्क तेज इनमें दौड़ता है, कई लोग नंबर के आधार पर, आप अधिक लोग नंबर ही पूछते हैं, तो इसलिए मैंने दोनों तरह के लोगों के लिए बनाने का प्रयास किया है। और जेआरएफ एससी वालों को केवल 180 और एक सौ छियासी नंबर लाने हैं, 180 से 186 के बीच में, और प्रतिशत है 60 से लेकर के बासठ प्रतिशत। अब अंतिम जो निम्न वर्ग है एसटी वर्ग, इनकी अपेक्षा निम्न का मतलब यहाँ कोई मेरा उस प्रकार से नहीं है, निम्न का मतलब इन ऊपर वालों से जो नीचे क्रम है जिसका 134 से लेकर के 140 के बीच में आपको नंबर और 40 से 46 में ही आपका जेआरएफ हो जाएगा और नेट हो जाएगा, क्षम्यताम ये नेट वाला है, यहाँ पर नेट लिखा हुआ है स्पष्ट रूप से। और जेआरएफ की यदि हम एसटी में बात करते हैं तो एक से लेकर के 170 के बीच में यदि आपके नंबर हैं तो आपका जेआरएफ एसटी में भी हो जाएगा और चौवन से लेकर के छप्पन प्रतिशत तक। तो इस प्रकार से ये जो UGC NET EXAM JUNE 2024 का है, संस्कृत 25 कोड का प्रश्न पत्र है ये, और संभावित कट ऑफ़ है, कट ऑफ़ स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है, ठीक है, ऑफिशियल कट ऑफ़ नहीं कह रहा हूँ मैं इसको, ठीक है, इससे एक दो प्रतिशत आगे, पर इससे इतना पता चल सकता है कि आप लोगों की हमें दोबारा तैयारी करनी चाहिए। यदि कोई इन प्रतिशतों, इन नंबरों के आसपास है तो उसको संभावना करनी चाहिए, हाँ मेरा नेट जेआरएफ हो जाएगा। अगर इनसे हम अधिक दूर हैं तो आपको निरंतर तैयारी में लगे रहना चाहिए, अग्रिम बार आपको निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। तो वीडियो को ज्यादा लंबा ना करते हुए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अभी के लिए बस इतना ही। अग्रिम कुछ नई सूचना यदि होगी तो मैं स्वयं ही आपको बताने का प्रयास करूँगा, ठीक है। तो आप सभी का धन्यवाद। नमो नमः।